हेलो दोस्तों नमस्कार आप सबीका स्वागत है टार्गेट क्लासे जिद हरी सर्में इस वीडियो में हम फिजिकल आइजक्वेशन से रिलेटेड एक प्रैक्टिस सेट डेखेंगे जिसमें टोटल एक सो पचास क्वेशन दिये हुए है इसमें 30 प्रैसन आपके जीयस से रिल लखिएगा कि कितने क्वेशन आपके सही होते हैं और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करने तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रस कर दीजिए जिससे किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को समय से मिल सके तो शुरुवात करते हैं आ आखरा नांगल बांध परियोजना किस नदी परिस्थित है तो यह किस नदी परिस्थित है सतलज नदी परिस्थित है तुंग भद्र नदी परिस्थित है गंगा नदी परिस्थित है या फिर डी आप्शन रियंद नदी परिस्थित है most important question है 30 question GS से related starting में आपको GS से 30 question दिये गए है तो first question का answer जो relate करेगा यहाँ पे A option से संबंदित है सतलज नदी इस question का सही answer होगा और जितने लोगों का answer सही हुआ है उनका एक number confirm होता है next question पर move करते है next question math से related है यदि A plus B is equal to 1 दिया हुआ है तथा AQ plus BQ plus 3AB is equal to K तो हमको value पता करनी है कि K का मान क्या होगा तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दखिएगा इन questions को लगाना पड़ेगा कुछ लोगों को तो math बहुत अच्छे से आता होगा लेकिन बहुत से students ऐसे होंगे 90 से 95% यो कि physical education में maximum students जो होते है वो math का portion weak रहता है तो इसलिए तीन questions आने है general mathematics आप लोग अवसे पढ़ लीजिएगा केवल class 6, 7 earth की book से most important book है उत्तर प्रदेश में जो government schools में class earth की book चलती वहाँ सी यह सारे questions आपको मिल जाएंगे तो इस question को solve कर देते हैं a plus b is equal to 1 दिया हुआ है यहाँ पे a cube और b cube के format में question है तो इसका दोनों side में कर देंगे दोनों पच्छों का घन करने पर तो यह formula बन जाएगा a plus b का whole cube a cube plus b cube plus 3ab और bracket में a plus b equal में 1 का cube एक ही रहे गए नहीं 1 रहेगा यहाँ पे हमको value इसकी पता है 1 तो यह last में बचेगा a cube plus b cube plus 3ab equal में 1 अब इससे compression करा देते तो k की value क्या निकल के आएगी 1 निकल के आएगी right answer जो हो जाएगा यहाँ पे a option हो जाएगा a उत्तर इसका सही answer होगा next question पर move करते है next question है सीमान्त गांधी के नाम से किसे जाना जाता है very very most important LT grade के साथ साथ uncompetitive exams के लिए भी जो भी UPSC या फिर PET से related exam दिये हैं या फिर तयारी कर रहे हैं उनके लिए भी important question है इसका जो answer हो जाएगा खान अबदुल गफार खान हो जाएगा right answer या ए उत्तर यहाँ पर सही हो जाएगा next question पर move करते है next question है fourth number का मुख्य न्यायाधीस की न्युक्ति कौन करता है तो ये आपको बताना जो मुख्य न्यायाधीस है इनकी न्युक्ति कौन करता है प्रधान मंत्री राष्ट्रपती मंत्री परशद या फिर उपर राष्ट्रपती बताईएगा question number fourth का answer यहाँ पर क्या हो सकता है मुख्य न्यायाधीस की बात की जा रही है supreme court का जो मुख्य न्यायाधीस होता है इसकी न्युक्ति कौन करता है तो यह राष्ट्रपती के द्वारा न्युक्ति किया जाते है बी option इस question का सही हो जाएगा important है एक question आप लोग के लिए है जो राज्यों में न्यायधीस होते है उनकी न्युक्ति कौन करता है next question पर move करते है कितने वरसों तक के बच्चों को सिच्छा अनिवार की गई है कितने वरस तक के बच्चे है उनकी सिच्छा को अनिवार किया गया है गौर्मेंट के द्वारा RTE Act 2009 के तहत तो यहाँ पर जो answer हो जायागा option देख लीजिए का पहले 6 to 14 years 5 to 14 years 3 to 8 years या फिर D option 7 to 12 years right answer बताईएगा इसमें changes हो सकता है new education policy के तहत लेकिन अभी तक यही answer आपका right answer माना जाएगा जो भी आपको अभी बताया जाएगा तो जितने भी लोग answer क्लिक किये हैं A option उन सभी का उत्तर right हो जाएगा A उत्तर सही हो जाता है next question पर move करते हैं six number का question है most important इस तरीके का question हमने आपको एक जो तीस question जी एस से रिलेटर कराया थे वहाँ पर वो question हमने already आपको कराया हुआ है तो ये question देख लेते हैं six में क्या दिया हुआ है यदि एक आजता का समानांतर खट फलक की दो आसन न भुजाएं एक सेंटी मीटर दो सेंटी मीटर है और समानतर खट फलक का कुल प्रष्ट छेतरफल दियान रखिएगा ये जो लाइन लिखी हुए प्रष्ट छेतरफल ये important है 22 वर्ग सेंटी मीटर है तो समानतर खट फलक का वीकर्ण क्या होगा अब बताना है इस question को कितने लोग solve कर सकते हैं कोसिस करिएगा क्या answer आएगा class 10th के label का question है जो आप लोग घन घनाब पढ़ाते होंगे जो भी teachers high school की math पढ़ाते होंगे वो तुरंत लगाएंगे तो right answer यहाँ पर क्या हो सकता है जल्दी से देखिएगा एक चीद ध्यान रखेगा जो आयताकार समानांतर खटफलक लिखा यह आपका घनाब हो जाएगा घनाब इक्वल होता है आयत के और घन जो होता है यह होता है वर्ग के इक्वल तो हम इसमें formula लगाएंगे घनाब का प्रष्टी यह छेतरफल नहीं संपूर छेतरफल इन्होंने दे रखा है और तीसरी भुजा इसमें नहीं पता है उसको X सपोर्च कर लेते हैं तो formula क्या होता है दो bracket में LB प्लस BH प्लस HL यह होता है formula और इसका जो प्रष्ट छेतरफल है 22 दिया हुआ है हमने इनकी साइड सपोर्च कर ली X से 1 दी हुई है एक 2 दिया हुआ है इसमें value put कर देते हैं 2 bracket में L प्लस B यहीं X इंटू 1 X हो जाएगा प्लस BH हो जाएगा 1 इंटू 2 2 बचेगा यहाँ पे 2 हो जाएगा 2 1 जा 2 HL क्या हो जाएगा 2 X हो जाएगा यहाँ पे 22 रहेगा 2 से इधर cut कर देंगे 11 आ जाएगा और 2 1 3 X होगा इसको उधर minus करेंगे 11 में 2 9 यहाँ पे 3 X is equal to 9 बचेगा यहाँ पे 3 X is equal to 9 आएगा इसको cancel कर देंगे यह 3 आएगा X की जो value suppose किये थे cm पूचा गया है इसका बिकर्ड तो बिकर्ड का formula होता है अंडर रूड में L square प्लस B square plus का H square घनाप का है यह formula ध्यान रखिएगा value यहाँ पे आई थी 3 यानि 3 का square हो जाएगा और 1 एक दिया हुआ 1 का square होगा 1 दिया हुए 2 cm तो 2 का square तीन को 2 बार multiply करेंगे 9 आएगा 1 10 हो जाएगा 2 दुना 4 और 10 4 14 यानि under root 14 cm जिस भी option में दिया हुआ है वो उत्तर सही answer होगा तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिएगा C option तो आपका right हो जाएगा जल्द बाजी में जो 3 root 14 लिखा ये ना टिक करिएगा ये गलत हो जाएगा C option इस question का विल्कुल right answer होगा next question पर move करते हैं 2-3 बार लगाईएगा question कोई भी इस तरीके गाएगा आप लोग का question लग जाएगा एक्जाम में night angle of India किसको कहते हैं चानक के को कहते हैं लता मंगेसकर को कहते हैं सरोजनी नाइडू को बोलते हैं या फिर D option इंद्रा गांधी को बोलते हैं option के according answer attempt करिएगा सही उत्तर हो जाएगा C option सरोजनी नाइडू से relate करेगा next question UNESCO का मुख्याले कहां है UNESCO का मुख्याले कहां अवस्थित है important है ये भी question सही उत्तर यहां पे कुछ students का जिनेवा भी आया होगा कुछ का Paris भी कुछ लोगों ने Washington भी लगाया होगा उत्तर आपको जो relate कर जाएगा B option यहां पे इस question का सही हो जाएगा next question पर move करते हैं ninth number है राज्य सभा वा लोक सभा का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है बताईएगा लोक सभा अध्यक्ष बुलाता है प्रधान मंत्री बुलाता है उपराश्ट्रपती या फिर राश्ट्रपती उपराश्ट्रपत से related question पूछा जाता है राज्य सभा का पदेन सभापती अगर आ जाए तब उपराश्ट्रपती होगा लेकिन राज्य सभावा लोक सभा का जो संयुक्त अधिवेशन होता है ये आपका D option राश्ट्रपती से relate करेगा D उतर सही answer होगा next question पर move करते है 10th number का question है ये भी mathematics से related 3 question minimum आपको मिलेंगे math से तो इसलिए math के portion जो 3 questions का होता है वो आप लोग बिलकुल 100% सही करिएगा बहुत से students सोचते हैं कि एक दो question गलत हो जाएगा तो उसमें क्या एक एक question जो भी students इस बार अभी TZT में एक नंबर से भी रह गया होगा उसने merit list देख्योंगे कितने students उसके उपर होते है merit list में इसलिए एक एक नंबर आपके लिए महत्तोपूर है तेंथ नंबर है 14 प्लस 6 रूट 5 का वर्ग मूल होगा इन्होंने यहाँ पर पूँच लिया कि इसका वर्ग मूल क्या होगा तब इसके लिए क्या करेंगे इसको पहले तो रूट 5 यह बन जाएगा प्लस लगा देते हैं वर्ग मूल में क्या होता है इससे अंडर रूट 4 लिखा हो तो उसका वर्ग मूल आता है 2 उसी तरीके से इसका हम बनाएंगे यहाँ पर 3 का स्क्वाइर 9 बनेगा रूट 5 का स्क्वाइर 9 में 5 जब प्लस करेंगे रूट 5 रूट 5 रूट 5 आएगा तो 14 हो जाएगा यहाँ बन जाएगा 3 का स्क्वाइर प्लस रूट 5 का स्क्वाइर प्लस 2.3 डूट 5 यह यह बन गया a plus b का whole square तो a plus b में क्या बनेगा a की value ये हो जाएगी और b की value root 5 होगी तो a plus b है तो यहाँ पर लिख देंगे 3 plus root 5 का whole square और ये वर्गमूल का sign लग गया बाहर निकल के आएगा 3 plus root 5 जिस भी option में दिया हुआ है 3 plus under root 5 वही हो जाएगा right answer नि b option में यहाँ पर दिया हुआ है तो b उत्तर इसका सही हो जाएगा next question पर move करते हैं बहुत आसान सा question है computer से related www का पूरा नाम क्या होता full farm worldwide wave से relate कर जाएगा d option सही answer होगा next question है राष्ट्रपत किस अनुछेद के अंतरगत लोक सभा को भंग कर सकता है तो यह कौन सा अनुछेद होगा जिसके अंतरगत लोक सभा को भंग कर सकता है इसका एक तरीका होता 89, 81, 81 जब quality से related question कराए जाएगे वहाँ पर यह समझा दिया जाएगा इस question का answer देख लेते हैं 12th का क्या हो जाएगा अब 80 के हमने अभी बात की थी तो 80 B से relate कर जाएगा A उत्तर इसका सही होता है next question पर move करते है 13th number है किस अनुछेद के अंतरगत बच्चों को सिक्षा अनिवार की गए जो बच्चों के सिक्षा है उसको अनिवार किया गया है important है 21 A के अंतरगत होता है D option इसका सही answer हो जाएगा ये भी question पूछा जा सकता है कौन से समिधान संसोधन के अंतरगत ऐसा किया गया वो आप लोग बताईएगा थोड़ा सा search करिएगा उसमें 2-3 point extra और मिल जाएगे next question पर move करते हैं 14th number का question है ये question आप लोग solve करिएगा 4.5 answer आएगा यहाँ पर लगा हुव है divide का sign भाग करना है इसको ये आएगा सारे point हट जाएगे यहाँ पर 4 के बाद यहाँ 4 के बाद यहाँ पर 3 तो 3 से ये point गैब हो जाएगा यहाँ से ये हट जाएगे और इससे ये point हटेंगे तो इसको कैसे solve करेंगे 3.5 5 into 4 times 5 into 2.025 point हट जाएगे 2025 होगा upon में हो जाएगा 225 into 17775 इन टू 4 time 2 इसको कट करते हैं यह 11 से 11 से कट जाएगा 11 5 जा यह दो नमबर एक साथ 0 लगेगा 11 5 5 0 5 11 टू जा यह तू यहाँ पर यह आगया 11 टू जा टू टू 5 1 जा लगा देते हैं 5 1 जा यह 0 1 5 3 जा 15 2 27 5 5 जा 27 5 5 जा 5 5 जा अब यहां से यह देखिएगा इधर से यह कैंसल हो जाएगा आप क्या कर सकते हैं 5 से इसको काट सकते हैं 5 4 जा और 2 इधर आया 5 5 जा यहाँ पर पॉइंट हमने बताया था यह नहीं होगा इसको हटा दीजेगा यह आएगा 5 4 जा और यह बीच में 0 लगा देंगे 5 5 जा यह 1 0 1 अभी बचा है इससे 2 टाइम में कैंसल आउट हो जाएगा नीचे यहां 2 बचेगा 101 को 202 से 2 बार में लग जाएगा और इसको अगर काटेंगे यहां से 5 से काट देते हैं 9 से भी कट जाएगा 5 से काटते हैं 5 9 जा 5 8 जा और 9 9 जा 9 उपर बचा नीचे बचा था 2 यह नहीं 9 अपॉन 2 इसको कैंसल आउट करेंगे 4.5 आ जाएगा यह हो जाएगा आपका C option यहां पर सही आंसर होगा इस question का आप लोग लगाईएगा लग जाएगा आसानी से question next question है अल्फ्रेड नोबल ने किसका आविस्कार किया most important आसान सा question देखिए क्या answer यहां पर हो सकता है अल्फ्रेड नोबल dynamite से relate करेगा C option सही answer होगा next question है 15th next है 16th योजना आयोक का पदेन अध्यक्ष कौन होता है योजना आयोक की बात की जारी इसका नाम बदल दिया गया है वो आपको बताना है कि योजना आयोक का नया नाम क्या है और उसके CEO है अमितात कांत इस question का जो answer हो जाएगा क्या होता है C option से relate करेगा प्रधान मंत्री C option right answer होगा next question most important इसका परिवर्तित नाम से question बहुत मुच्छा जाता है द्रोणा चार्क पुरुसकार कि छेतर में दिया जाता फिजकल H question से अभिनो भारत के संस्थापक कौन थे तो जो अभिनो भारत ने इसके संस्थापक बताना है महत्मा गांधी जी थे बिने दामोद कर सावर कर थे लाला हरदयाल थे या फिर बाल गंगाधर तिलक थे बताईएगा एक टेंथ का आंसर कौन सा सही हो जाएगा और जो भी नोट्स पर आप करना चाहते हैं बेर ग्रूप से जुड़ना चाहते हैं जो भी जॉइन होना चाहते हैं जॉइन हो सकते वहां पे डेली आपको प्रेक्टिस करा जातें जिससे आपका ज्यादा से ज्यादा क्वेस्ट्स एक्जाम में सही और अच्छे से अच्छे मांग साथ गेंड कर सकें तो क्वेशन नंबर एक टेंथ का जितने भी स्टुडे ये अगर right answer क्या हो जाता है यहाँ पे तो ये आपकर 1 April 1949 होगा 1 April 1950 होगा 1 April 1951 होगा D option है 1 April 1952 तो उत्तर आपकर जो बिल्कुल हो जाएगा right answer C के साथ में relate करेगा C उत्तर right answer होगा next question पर move करते हैं धन पूरांकों के युगमों की संख्या जिनके वर्गों का अंतर दिया हुआ है 45 होगी तो थोड़ा सा technical question है युकि इन्होंने लिख दिया है कि युगमों की संख्या बताना है किसके युगमों की संख्या यह जो 45 दिया हुआ है बहुत से students के mind दिमाएगा x square minus y square is equal to 45 कर दें और x minus y करें और इसका formula open होगा ना x plus y equal to 45 अब यहां से आप लोग को कुछ नहीं करना है जो भी वर्ग करना इसके युगमों आपको बनाने नहीं जोड़े बनाने तो 45 के कौन कौन से जोड़े बन सकते हैं एक सबसे पहले लिखिएगा 45 into 1 दूसरा बन सकता है 15 into 3 एक बन सकता है 9 into 5 तो यह तीन युगम बनेंगे यहां पर इससे ज्यादा नहीं होगा यानि C option इस question का B option right answer होगा B उत्तर इसका सही हो जाएगा नेक्स question पर move करते हैं कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है कंप्यूटर के जनक का नाम बताना चार्स बैबर्स हर्मन हॉल्डवित बेस पास्कल या फिर जोसफ जैक्योड 21 कौन सा आंसर सही आंसर होगा बिल्कुल राइट आंसर होगा आसान सा question था चार्स बैबर से रिलेट करेगा next question संटोष ट्राफी किस खेल से संबंदित है जो संटोष ट्राफी या किस से रिलेट करता है क्रिकेट से संबंदित है फुटबॉल से रिलेट करेगा हॉकी से रिलेट करेगा या फिर सत्रं से रिलेट करेगा most important सभी का राइट आंसर होगा बी उतर सही हो जाता है next question है भारतिये नागरिक के कितने मौलिक करतब हैं यहां से दो तीन question बन जाते हैं 10, 11, 12 या फिर 14 बताईएगा भारतिये नागरिक के कितने मौलिक करतब हैं पूछा गया है तो इस समय प्रिजन टाइम में 11 हो जाएंगे अगर इसके पहले की बात की जाए तो 10 के साथ में रिलेट करेंगे और यह कौन से सम्विधान संसोधन के अंतरगत हु question में लिए गया है next question पर move करते हैं अश्टा ध्याई ग्रंत की रचना किसने की है जो अश्टा ध्याई ग्रंत है इसकी रचना किसने की है पाड़ी निमा हो देने की है c option right होता है next question पर move करते हैं एक mathematics से और question पिछली बार का paper ने आप लोग को कराया हुआ है GSA related टीन question आए थे तो आज के इस practice set में 3 to 4 questions हैं a और b एक काम को करते है 36 दिनों में b और c उसी काम को करते हैं 60 दिनों में या और c मिलकर एक काम को करते हैं 60 दिन में a और c उसे करते है 45 दिन में तो यह बताना है कि c अकेला उसे कितने दिनों में कर सकता है इसका answer किस तरीके से आप लोग लगाएंगे solve करके कौन सा उत्तर सही होता है तो यहां पर जो answer हो जाएगा 180 होगा अब कैसे यह आ जाएगा math में A और B जो है एक दिन में जो काम करेंगे यह आपका एक दिन का काम जो होगा दोनों मिलकर 36 दिन में करते हैं तो एक बटा 36 हो जाएगा इसी तरीके से B और C मिलकर काम को करेंगे एक बटे 60 इसी तरीके से C और A करेंगे एक बटे 45 अब यह तीन equation बन गई equation 1 equation 2 equation 3 हम इन तीनो equation समी करणों को प्लस कर देंगे यह क्या बनेगा दो ब्रैकेट में A प्लस B प्लस C इक्वल 1 अपान 36 प्लस 1 अपान यहाँ पे है 60 प्लस 1 अपान 45 इसका निकाल लेंगे LCM आ जाएगा 180 अब इसका LCM आएगा 36 को 180 से कट करेंगे यहाँ पे आएगा 35 आ जाएगा और 63 जा लग जाएगा यहाँ पे और 45 फोर्जा लिए 45 आइफ फोर्जा 20 और फोर्जा 16 180 हो जाएगा तो यह होगा 5384 12 2 ब्रैकेट A प्लस B प्लस C इसको ट्वल अपान 180 इसको कैंसेल आउट करते हैं 266 16 त्रीजा यह बच रहा है A प्लस B प्लस C इक्वल टू 1 अपान 30 पूँचा क्या गया है क्वेश्चन में क्वेश्चन में पूँचा गया है कि C अकेला उस काम को कितने दिनों में कर सकता है तो हमको यहाँ पे A प्लस B का वर्क आल्रेडी पता है कितना है 36 पहले सबसे हमने लिखा था A प्लस B इस एक्वल टू एक जो काम को कम्प्लेट करता 1 बटे 36 तो यहाँ पे माइनस कर देंगे C एक्वल हो जाएगा 1 बटे 30 माइनस का 1 बटे 36 इसका LCM निकालेंगे तो यह भी आएगा 180 टेबल लगाएंगे 36 टाइम लगेगा यहाँ पे 5 टाइम यह आ जाएगा आपका C is equal to 1 upon 180 यह हो गया आपका दिनों में यह काम complete होगा 180 answer next question पे move करते हैं कुछ लोगों के अगर यह method आपको आता है direct method तो इससे भी आप लोग लगा सकते हैं बाकी जो method हमने आपको बता है वो भी method आपके लिए easy रहेगा question number 26 इसका answer 180 आजाएगा निम्न में से कौन सा रोग बीसाण से नहीं होता है बताइए 26 number का answer होता है यहाँ पे plague से relate करेगा C answer सही होगा next question है उत्री द्रू पर पहुचने वाली भारती महिला कौन थी पहली भारती महिला आपको बताना है option है प्रीती सेन गुपता आरती साह अनीता सूद और D option है संतोस यादो बताइएगा answer यहाँ पे कौन सा option आप लोग attempt करेंगे L T grade physical expression or GS related most important questions का mock test आपको daily का daily provide किया जाता है paid group में जो भी वहाँ पे join होना चाहते है join कर सकते है इस question का जो answer relate कर जाएगा आपका pretty same गुपता से relate करेगा A option सही answer होगा next question है French open 2021 महिला वर्क का खिताब जीता है इस question को आप लोग सही कर लीजिएगा answer यहाँ पे जो बताया गया था वो Australian open से related बता दिया गया था अगर बात की जाए Australian open 2021 महिला वर्क का खिताब किस ने जीता है वो जीता है Naomi Osaka ने French open महिला वर्क का खिताब जो जीता है यह जीता है Barbora Crazy Cowa ने जबकि Bimaldon open जो होता है यह महिला वर्क का single बिजेता जो बनी है Ashley Barty बनी है जबकि US open जो होता है इसमें जो खिताब जीता है जमा रादू कानू ने जीता है ध्यान रेखिएगा question का जो answer हो जाएगा यहाँ पे D से relate करेगा Naomi Osaka पूछा जाए 2021 French open Australian open Ashley Barty की बात की जाए यहाँ पे सही answer हो जाएगा D उत्तर right हो जाएगा next question पर move करते है सांती का नोबल पुरुषकार 2021 जो है यह किसे प्राप्ट हुआ है या किसने प्राप्ट किया है यह आपको बताना है कि सांती का नोबल पुरुषकार किसको मिला हुआ है दिमित्री मुराटो को मिला है अब्दुल रज्याग गुर्ना को मिला है गुईडो इम्बैंस को मिला है सुक्रो मनाबे को मिला है बताईए सांती का नोबल पुरुषकार 2021 question यहाँ से आते हैं हर exam में चाहे तो आप LTE grade की तयारी कर रहे हूँ चाहे तो uncompetitive exams की तयारी कर रहे हूँ जिसमें भी GS पूछा जाता है राजस्थान PTI में जो current affairs के questions आएंगे उसके लिए भी important है तो इस question का जो answer relate करेगा सांती का नोबल पुरुषकार मिला है दिमित्री मुराटो को मिला है A option यहाँ पे सही हो जाएगा B option जो लिखा हुआ है अब्दुल रज्या गुर्नाह इनको मिला है साहित का नोबल यह तंजानिया से बिलाउं करते हैं ध्यान रखिएगा गुईडो इंबेंस जो लिखे हुआ है इनको अर्थ सास्त का नोबल मिला है जबकि एक option जो लिखा हुआ है शुकरो मनाबे तो इसका answer आप लोग बताईएगा इनको कौन सा पुरुषकार मिला है भौतिक विज्यान का नोबल मिला है या फिर रसायन विज्यान का नोबल मिला है इस question का जो answer हो जाएगा A option सही होगा नेक्स्ट क्वेशन पर मूब करते है एक क्यामन हुआ दादा साफ फाल के पुरुषकार प्राप्त हुआ है या किसे मिला हुआ है अमिताब बच्चन जी को मिला है रजनीकांत मनोज बाचपी या फिर डी आप सने धनुस को मिला है बताईएगा यहां से क्वेशन बनेगा एक्जाम में आंसर सीट में आपको धनुस दिया गया था वहाँ पे आप लोग कट कर दीजिए धनुस अगर पूछा जाएका बेस्ट एक्टर साउथ तब आपका हो जाएगा धनुस फिल्म है इनकी असुरन के लिए इनको मिला है जबकि 51 दादा साथ फाल के पुरुसकार जो मिला हुआ यह रजनी कान जी को मिला हुआ बी आप्सन राइट आंसर होगा बी उत्तर सही हो जाएगा तो यह थे जीयस के मोश्ट इंपोर्टन 30 प्रस्ट जिस तरीके से L.T. ग्रेट के पेपर्स में क्वेशन्स पूछे जाते हैं आप लोग अपना स्कोर करिएगा देखियागी कि माइनस मार्किंग सही 30 में से आपकी कितने क्वेशन्स सही हुए हैं अब आपका सबजेक्ट जो है इससे रिलेटेड 120 कोईशन्स है फर्स्ट कोईशन्स है 31 नमबर का है इन में से कौन सा विटामिन सरीर की ब्रद्धी और सरीर स्वस्थ रखने का जिम्मेदार है बताईएगा राइट आंसर यहाँ पर कौन सा आप्शन हो जाता है A, B, C या फिर D उत्तर विटामिन C होगा विटामिन D, विटामिन K या फिर विटामिन B कॉम्पलेक्स होगा तो यहाँ से आंसर आप लोग अटेम्ट करिएगा 100 प्लस कौईशन्स आपके राइट होने चाहिए 120 में से विटामिन B कॉम्पलेक्स से रिलेट करेगा D उत्तर इस ग्याइट हो जाता है Next question पर मूब करते हैं Glucos के द्वारा Glicosin के उत्पादन को कहते हैं क्या कहते हैं Glicogenolysis बोलते हैं Glicolisi बोलते हैं Glicogenesis बोलते हैं या फिर D option है उप्रोग्ट में से कोई नहीं 32 का आउनसर आप लोग attempt करिए कौन सा option जल्दी से लगाईएगा टिक सी option से relate करेगा glycogenesis हो जाएगा इस question का राइट आंसर नेक्स्ट question है 50 एक मिन थर्टी थ्री क्रेप्स चक्र स्थान लेता है मान स्पेसियों में सेकंड आप्सन है माइट्रो कॉंडिया में नेक्स्ट आप्सन है एंड्रो प्लास्मिक रेटिकुलम में डी आप्सन है लीवर में पताईए 33 का आंसर किसी से गलत नहीं होना चाहिए ध्यान रखिया अगा जल्दबार जी में आप्सन गलत ना होने पाए क्वेश्चन को अच्छे से रीड करिएगा एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपोर्टेंट है मैरिट लिष्ट में उपर जाने के लिए और जो भी पेट ग्रूप जॉइन करना चाहते हैं नंबर पर कर सकते हैं इसी नंबर पर आपको पेइमेंट करना होगा फोन पे गुगल पर अमेजन पर पेटियम एकाउंट पर आपर किसी दूसरे के द्वारा पिया पेइमेंट करकर सकते हैं फिजकल एसक्वेश्चन और जिए रेटेड डेली आपको मॉक टेस्ट वहाँ पर complete कराया जाता है तो इस question का जो answer हो जाएगा 33 का B option होगा mitochondria हो जाता है B उत्तर right answer होगा next question है नेफ्रांस सूच मुस्षन रचना है फेफ़डों की हर्दे की गुर्दे की या फिर जिगर की question number 34 right answer गुर्दे से relate करेगा C option सही होगा next question है खाने का अधिक्तम और चूसर होता है पेट में होता है मुह में होता है बड़ी आतों में होता है या फिर last option D दिया हुआ छोटी आतों में होता है बताईएगा जो खाने का अधिक्तम और चूसर है नि पार्चन है यह कहां पर होता है छोटी आज से रिलेट करता है D उत्तर सही होगा नेक्स्ट कोईशन है 36 इसके पहले के वीडियो के लिए यूटूब पर सर्च करीगा फिजकल एजकेशन बाई पंकासर जो भी पार्ट आप देखना चाहते हैं वह पार्ट आप वहाँ से देख सकते हैं और जीएस से रिलेटर भी कुछ वीडियो आपकी प्रोवाइट की गई थी वह भी वहाँ पर पिनप की हुई है वह भी आप लोग देखकर अपना रिवीजन कर सकते हैं प्रोटीन का पार्चन कौन सा अंजाइम करता है कौन सा अंजाइम है जो प्रोटीन का पार्चन करता है लाइपेस करता है, एमाइलेस करता है, ट्रिप्सिन करता है या फिर इन में से कोई नहीं आप्सन यहाँ पर देखिएगा C आप्सन होगा या फिर B आप्सन हो जाएगा राइट आंसर आपका आना चाहिए, बिल्कुल सही आंसर होगा C आप्सन सही हो जाता है नेक्स्ट कोईशन पर बूफ करते हैं प्री स्कूल बच्चों को भोजन में अधिक आवस्यक है प्रोटीन आवस्यक है कार्बो हाइड्रेट्स आवस्यक है C आप्सन है वसा या फिर D आप्सन प्रोटीन आवस्यक है D आप्सन बिटामिन है, प्रोटीन A आप्सन है देखिएगा कौन सा उत्तर यहाँ पर आप लोग लगाएंगे आप्सन के एकॉर्डिंग तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा ए आपसन प्रोटीन होता है इस question का right answer next question बेरी बेरी की बीमारी किसकी कमी की वज़े से होती है कौन से बिटामिन की कमी से होता है और बिटामिनों की संख्या कितनी होती ये बताईएगा और बिटामिन की खोज किसने की थी ये भी बताना है और विटामिन सब्द जो नाम करन किया था वह किस ने किया था इस question का answer क्या होता है vitamin B1 होगा, vitamin B2 होगा, vitamin B6 होगा, vitamin B4 होगा कौन सा option सही होगा question number है आपका 38 right answer हो जाएगा vitamin B1A उत्तर सही हो जाता है next question है अभ्यास योजना क्यों जरूरी है बिद्दमान कच्छा की तयारी करने के लिए जरूरी है पाठे क्रम पूरा करने के लिए जरूरी है दिखने के लिए या फिर करतव पताईएगा अभ्यास योजना क्यों जरूरी है साइको से रिलेटेट कोईस्टन है थोड़ा सा ध्यान रखिएगा इंपोर्टेंट है अब कोई जरूने की इसी तरीके के कोईस्टन पूछे जाएं कोईस्टन आपके चेंज हो सकते हैं क्योंकि एल्टी ग्रेट का जो पेपर होगा TGT से डिफर ही रहेगा और यहाँ पे माइनस मार्किंग वन बाई थर्ड है और 40% मार्क्स भी लाना अनिवार है आपको पास आउट होने के लिए जब आप पास आउट होंगे तब जाके मैरिट लिष्ट जो निर्धारित की जाएगे उसमें अगर आपका मैरिट में नाम होगा तब आपका इसलिए TGT से ज्यादा आपको मेहनत करनी है अगर आपने वहाँ पर मार्क्स गेन किये थे और किसी कारवर्वस आपका सेलेक्शन नहीं हो पाया एक सो तीन एक सो चार गेन किया तो आप लोग इससे ज्यादा मेहनत करिए कि एल्टी ग्रेट में आपका स्कोर अच्छा इत तीनमन खेल प्रबंधन है जो खेल प्रबंधन वह क्या है एक कला है एक बिज्ञान है या फिर एक कला और दोनों है या फिर D option है इन में से कोई नहीं बताईएगा खेल प्रबंधन की बात की जारी आसान सा क्वेशन है सभी का सही होना चाहिए कुछ स्टूडेंट्स ने जल्दबाद जी में आंसर आता है तब भी गलत किया होगा A लगा के और कुछ लोगों ने B भी लगाया होगा लेकिन जो question पढ़के answer लगाएं C option होता है right answer हो जाएगा C उत्तर सही हो जाएगा next question पर move करते हैं 41 number question है सारलिक सिक्षा सिक्षण में पाठ योजना कितने प्रकार की होती है यह आपको बताना है जो पाठ योजना होती है सारलिक सिक्षा सिक्षण में वह कितने प्रकार की होती है दो प्रकार की होती है तीन प्रकार की होती है चार प्रकार की होती है या फिर पांच प्रकार की होती है बताईएगा important है question दो प्रकार का होता है right answer से relate कर जाएगा ए उत्तर सही होता है next question पर move करने प्रबंधक के बुनियादी कार है जो प्रबंधक है इसके बुनियादी कार क्या है नियोजन और संगठन निर्देशन और कारिक्रम विकास व्यक्तिगत प्रबंध और बितिय प्रबंधन और D option है उप्रोक्त सभी देखिएगा सही उत्तर यहाँ पे क्या होगा और 99% सबका उत्तर सही होगा answer यहाँ पे जो हो जाएगा उप्रोक्त सभी से relate करेगा D option इस question का सही होता है नियोजन और संगठन भी relate करता है निर्देशन और कारिक्रम विकास भी होगा C option ब्यक्तिकत प्रबंध और वितिय प्रबंधन यानि D उत्तर के साथ में relate करेगा next question पर move करते है 43 है किसी एक लक्ष पर विभिन व्यक्तियों की कोसिस के सामंजस के प्रयास को कहते हैं इसको क्या कहते हैं प्रबंधन कहते हैं प्रसासन कहते हैं संगठन कहते हैं या फिर कारिसैली कहते हैं देखिएगा question का answer क्या हो सकता है अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट करने तो चैनल को subscribe कर लिजिए को क्योंकि आपको physical education से related most important questions provide किये जाते हैं GS related भी LT grade के लिए questions मिलेंगे और साथ में super TED की classes भी जो 125 लेबल का जो exam होता है UP में उसके लिए भी classes जल्दी शुरू की जाएंगी तो इस question कर जो right answer हो जाएगा 43 का a option से relate करेगा प्रबंधन होता है यह उत्तर right answer होगा next question पर move करते हैं सामान निता या पाठिक्रम को समझा जाता है किसी संस्था वारा निर्धारित पाठिक्रम समझा जाता है second है सिच्छक के नितत में छात्रों की कारिविधी समझा जाता है सामान विशेवस्तो समझा जाता है D option निर्धारित सीखने का अनुभव होता है बताईएगा practice set है LT grade से related maximum questions आपके सही होने चाहिए क्योंकि अभी आपने two months पहले ही TGT का exam दिया और तैयारी आप लोग की बहुत अच्छी है और बस revision आप लोग करते रहिएगा आने वाले exam में भी आप अच्छे marks gain करेंगे question number 44 right answer जो होता है किसी संस्था द्वारा निर्धारी पाठिक्रम होता है A option सही आंसर होगा next question पर move करते है परिच्छन मापन एवं मुल्यांकन का परसपर संबंध निम्न ढंग से है second है मुल्यांकन एवं मुल्यांकन परिच्छन का हिस्सा है second है मुल्यांकन एवं परिच्छन जो है मापन का हिस्सा है third दिया परिच्छन एवं मापन मुल्यांकन का हिस्सा है last option मुल्यांकन परिच्छन एवं मापन दोनों का हिस्सा है बताईएगा 45 नंबर में जो answer relate करेग या A, B, C या फिर D option तो उत्तर जो हो जाएगा यहाँ पे आपका आंसर होगा परिछान एवं मापन मुल्यांकन का हिस्सा है C option राइट आंसर होगा नेक्स्ट कोईशन पर मूब करते हैं क्रास बेवर टेस्ट से क्या मापा जाता है जो क्रास बेवर टेस्ट है इससे क्या मापा जाता है नियूनतम मानस्पेसिय सक्ति मापा जाता है most important question DLSB के लिए भी important है LT grade के लिए important है TZT के लिए और राजस्थान PTI जाई जो भी exam physical education से related आगे जाके देंगे उसके लिए important question ध्यान रखिएगा यहां से question मुच्छा जाता है संपूर मानस्पेसिय सक्ति होता है अधिक्तम मानस्पेसिय सक्ति या फिर सापेक्षित मानस्पेसिय सक्ति होगा 46 का answer जो relate करेगा न्यूनतम मानस्पेसिय सक्ति हो जाएगा इस question का right answer next question पर move करता है 47 number का question है जिमनास्टिक प्रसिच्छन के लिए कौन उत्तर दाई था जो जिमनास्टिक प्रसिच्छव है इसके लिए आपको बताना है जिमनासियो आर्क होगा जिमनास्ट होगा पैड़ो ट्राइब होगा या फिर पालिष्ट्रा होगा important है repeated question है c option से relate करता है next question और जितने questions आपके गलत होंगे उनको 3 से बहा करके सही question से minus कर दीजिएगा वो आपके actual marks बनेंगे जाके lt grade के लिए दुतियक वायू के लच्छड कौन से है सिर में दर्द होना second है तवचा पीली होना c option है छाती और मांस्पेसियो में दर्द d option है उपरोक्त सभी तो answer यहाँ पे आपका कौन सा होगा a b c या फिर d option जल्दी से अपना answer आप लोग attempt करिएगा और साथ में scoring भी last में करिएगा total आपके कितने questions सही हुए हैं इस question का answer हो जाएगा d उत्तर d option right होता है next question पर move करते हैं कस्रतों की अपर्याप्त मात्रा इनकी और इंगित करती है question number 49 ergonomics, anaerobics, kinetics या फिर hypo kinetics तो यह आपका जो answer relate कर देगा anaerobics से relate करता है b option सही होता है next question है limbering down कब करते हैं repeated है अगर आपने TGT के practice sets solve किये थे जो provide किये गये थे तो उसमें यह questions आपको दिया गया था खेल से पहले, खेल के पस्चात, खेल के बीच में या फिर खेल से पहले तथा खेल के पस्चात दोनो answer क्या होगा d option गलत हो जाएगा खेल के पस्चात होता है इस question का सही उत्तर b option सही होगा next question पर move करता है 51 number का question है जब घुटने का flexion moment अवरुद्ध हो जाए तो इस चोट को क्या कहेंगे इस चोट को क्या बोलेंगे कायो साइटिस बोलेंगे मायो साइटिस बोलेंगे बायो साइटिस बोलेंगे या फिर डी आप से ने लियो साइटिस पताईएगा 51 का answer यहां पर कौन सा उत्तर relate कर जाएगा physical education का जो बैच चल ला है जिसमें GS और physical education दोनों से related questions आपको प्रोवाइट किया जाता है daily test होता है जोइन करना चाहते है contact करके group से भी जुड़ सकते हैं इस question का जो answer हो जाएगा आपका B option होगा मायो साइटिस होता है B उत्तर सही हो जाएगा next question पर move करते हैं 52 है metatarsal में stress fracture होने को क्या कहते हैं इसको क्या बोलते हैं March fracture बोलते हैं मायो fracture बोलते हैं C option है stress fracture बोलते हैं D option है stress fracture बोलते हैं बताईएगा A, B, C या फिर आपका D option सही होता है question number है 52 total question आएंगे 150 जो प्रस्णों की संख्या होगी और 150 में से आपके कितने marks आते हैं वो भी आपको ध्यान रखना है मान लेते हैं 120 question आपने सही किये और 30 question आपने गलत कर दिये तो 30 में से आपको गलत हुए total 10 question सही में से घट जाएंगे बचेंगे कितने 110 question इसलिए माइनस मार्किंग में ध्यान रखिए कि जो question आपको confusing लगे ना आता हो उसको attempt ना करिएगा छोड़ दीजिएगा जिससे ज्यादा से ज्यादा marks आप गेन कर सकें इस question का आंसर हो जाएगा मार्च फ्रैक्ट्टर यानि ए आप्शन सही हो जाएगा next question है वह ओवर यूज इंजरी जिसमें पैर के नीचे के तलवे की मान स्पेसी में सूजन आ जाए उसे क्या कहते हैं question नंबर है 53 इसको क्या बोलेंगे प्लांटर लाइटिस बोलेंगे ए उत्तर सही होगा next question है जोड के पास टेंडर और टेंडन और साइनोवियल छेतर में सूजन आ जाए तो इसको क्या बोलते हैं लिगामेंट और टेंडन से रिलेटेट क्वेश्चन आपका आया हुआ था इसलिए इन क्वेश्चन को आप लोग एक दो बार रिपीट अवस्य करिएगा हो सकता है सेम टू सेम यही क्वेश्चन एक्जाम में पूंच लिया जाए तो कि पिछली बात जो आपको नमबर 54 का आंसर आपका हो जाएगा टीनो साइनुवाइटिस हैनी सी आप्सन सही होगा नेक्स्ट कोईश्चन पर मूव करते हैं एंट्रियर लैक पैन को और किस नाम से जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है लैक पैन के नाम से जाना जाता है सिन गार्ड के नाम से जान आजाता है या फिर गैश्टो निमिय स्पैन के नाम से जानते हैं बताइए का फिफ्टी फाइफ का अंसर हो जाएगा यहाँ पर आप्सन नंबर डी हो जाएगा बिल्कुल सी आप्सन रिलेट करेगा डी गलत हो जाएगा नेक्स्ट कोईशन तर मूव करते हैं भोजन के पश्चात किया जाने वाला आसन कौन सा है जो भोजन के पश्चात आसन किया जाता वह कौन सा आसन होगा वजरासन होगा धनुरासन होगा सिधासन होगा मयुरासन होगा आसन से भी रिलेटेड एक कोईशन आपके एक्जाम में आया हुआ था बताईएगा जो स्लेबस में भी नहीं दिया था तब भी क्वेशन आया था इसलिए सारे चैप्टर्स आपको रीड करने हैं और अच्छे से पढ़ना है अभी से जिससे आने वाल इजाम में आप ज्यादा से ज्यादा माक्स प्राप्त कर सकें वज्रासन हो जाएगा इस question का answer next question है ध्यान योग समाध्य में किस मुद्रा का अभ्यास किया जाता है कौन सी मुद्रा का भ्यास किया जाता है सांभवी मुद्रा का भ्यास किया जाता है सेकंड है खेचरी मुद्रा का भ्यास किया जाता है सी आपसन यौन ने घेरंड सहिता में समाधि को किस अध्याय में रखा गया है 4, 6, 5 या फिर 7 तो ये आंसर हो जाएगा सात्मा अध्याय से रिलेट करेगा D उत्तर सही होगा Next question है सूर्य भेदी प्राणायाम किस प्रकृति का प्राणायाम है गर्म प्रकृति का प्राणायाम है सीतल प्रकृति का प्राणायाम है मध्यम प्रकृति या फिर एक D आपसन उप्रोक्त सभी अगर आंसर आप लोगों ने लगाया है D तो ये हो जाएगा गलत आंसर होगा A यहाँ पर राइट आंसर Next question पर मूव करता है question number 60 एक मिनट में हिर्दय कितनी बार धड़कता है सबसे आसान question 150 प्रस्नों की series में बताईएगा once 72 75 70 या फिर 77 आंसर हो जाएगा यहाँ पर A 72 next सरीर में हड्डियों की संख्या होती 206 से रिलेट करेगा next question पर मूव करते है अश्टांग योग में पंचम अंग का क्या नाम है 62 नंबर का बताईएगा देखिएगा कौन सा आंसर आप लोग सही करते है प्रत्याहार होता है यम होता है नियम होता है या फिर एक D आपसने धारना होता है उत्तर देखिएगा कौन सा यहाँ पर सही होगा बिलकुल राइट आंसर आना चाहिए एक दो बार यह कोईशन आपको दिया जा चुका है प्रैक्टिस सेट्स में 62 राइट आंसर जो रिलेट करेगा प्रत्याहार होता है ए आपसन सही आंसर होगा next question पर move करते हैं यम कितने प्रकार के होते हैं जो यम है यह कितने प्रकार के होते हैं पांच प्रकार के होते हैं तीन प्रकार के होते हैं दो प्रकार के होते हैं या फिर एक प्रकार के होते हैं जो यम है यह आपका relate कर जाएगा ए आप्षन से five types next question इसी से related है इसी तरीके के दो question मिलेंगे सूर्य नमसकार में कितने आसन होते हैं सूर्य नमसकार है इसमें कितने आसन होते हैं 12, 16, 10 या फिर 15 यहां पर जो उत्तर आपका होगा 12 से relate करता है 12 आसन होंगे next question 65 65 चंद्र नमस्कार में कितने आसान होते हैं most important क्योंकि सूरी नमस्कार आप लोग पढ़ते हैं लेकिन चंद्र नमस्कार को छोड़ देते हैं तो इसलिए question आपका important हो जाएगा A option इसका भी सही answer यहाँ पर चंद्र नमस्कार है यहाँ पर होना चाहिए 14th A नहीं होगा इसका answer हो जाएगा B option जो सूरी नमस्कार की बात की जाएगी तो A से relate करेगा 12 हो जाएगा जबकि चंद्र नमस्कार जो होगा इसका B option relate करेगा next question पर move करते है 66 number है किसी गामक को कारी को करने के लिए किस विदिका उपवियोग किया जाता है उससे क्या कहते है उसको क्या बोलते हैं कोसल बोलते हैं सीखना बोलते हैं तक्नीक बोलते हैं या फिर पढ़ना बोलते हैं बताईएगा right answer जो होता है यहां पर टेक्निक बोलते हैं टेक्निक से रिलेट करता है नेक्स्ट कोईशन है 67 नमबर अवद कालिंता के अंतरगत कितने काल होते हैं तो इसके अंतरगत जो काल होते हैं वो कितने होते हैं दो होते हैं, तीन होते हैं, पांच होते हैं, या फिर छे होते हैं, अवदी कालिंता की बात की जारी, तो इसके अंतरगर जो हो जाएंगे, तीन काल होंगे, C option, यहां पर B option से relate करेगा, B उत्तर सही हो जाएगा, नेक्स्ट कोईशन पर मूब करता है, 68, सबसे लंबी अवदी का प्रसिचन चक्र क्या कहलाता है, अभ्यास कहलाता है, मिनी साइकल कहलाता है, माइक्रो साइकल कहलाता है, या फिर क्रैक्स चक्र कहलाता है, कोईशन नमबर है, 68, आंसर जो होता है, आपका मिनी साइकल नहीं हो स्कोर आवस करियागा कि 150 में से आपके कितने questions right होते हैं योकि LT grade में जो questions पूछे जाएंगे 30 GS से related आएंगे और 120 questions जो होंगे आपके physical education से आएंगे total 150 प्रशन होंगे और 1 बटे 3 marks की minus marking पिछले exam में थी नए notification में भी हो सकता है 1 बटे 3 ही रहे योकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोक के द्वारा exam conduct करा जाएगा इसलिए paper का जो label रहेगा वो भी थोड़ा सा अप रहेगा TGT से इसलिए मेहनत आप लोग जितनी ज़्यादा TGT में किये थे उससे थोड़ी से ज़्यादा यहाँ पर आपको करनी होगी जिससे आप अच्छे marks gain कर सकें question number 69 सबसे कम अवदी का प्रसिछन चक्र क्या कहलता है तो यहाँ जो answer हो जाएगा अभी आपने देखा था उसका answer दूसरा तो इसका हो जाएगा A option question number 70 लचीलापन कौन कौन से प्रकार के होते हैं कौन कौन से टाइप्स के होते हैं क्रिया सी लचीलापन होता है अक्रिया सी लचीलापन C option दोनों और D option चपलता तो answer हो जाएगा क्रिया सील अक्रिया सील दोनों से रिलेट करेगा, C option, right answer होगा, next question पर move करते हैं, वह कौन सी योगिता है, जो कि ताल मेल के उच्छ इस्तर, सारीरिक गतविधियों की बचत तथा गामत क्रियाओं के परिवर्तन से संबंधित होती है, निर्धारन योगिता है, युगमन योगिता है, संतुलन योगिता है, या फिर प्रथाकरण की योगिता यहाँ पर रिलेट करेगा, 71 का answer जो होगा, कौन सा option होगा, निर्धारन योगिता, युगमन योगिता, संतुलन और प्रथाकरण, उत्तर आपका होगा, प्रथाकरण की योगिता, D option सही हो जाएगा, next question पर move करते हैं, 72 है, परिवर्तित परि परिवर्तन करने की योगिता किसे कहते हैं, किसे कहते हैं, अनकूलन योगिता को कहते हैं, second है, संतुलन योगिता को कहते हैं, निर्धारन योगिता को कहते हैं, या फिर प्रतिक्रिया योगिता को बोलते हैं, तो यह जो होगा, answer देखिएगा, क्या हो सकता है, important question है, आपक कूलन योगिता है यह आप्शन सही होगा नेक्स्ट कोईशन पर मूव करते हैं 73 खेलों में वैज्ञानिक रूप से अवधी कालींता को कितने प्रकार में बाटा गया है अब बताईएगा 73 नंबर का जो कोईशन है 3, 8, 6 या फिर 10 प्रकार में बाटा गया है सही आप्शन जो होता है यहाँ पर क्या होगा ए आप्शन से रिलेट करेगा ए उत्तर सही हो जाएगा नेक्स्ट कोईशन है तनाओं बढ़ने पर मानस्पेसी की लंबाई कम होना कहलाता है क्या कहलाता है कौन्ट्रेक्शन कहलाता है एपी कौन्ट्रेक्शन कहलाता है कौन्सेंट्रिक कौन्ट्रेक्शन या फिर इन में से कोई नहीं 74 का answer जो होता है यहाँ पर इन में से कोई नहीं तो आपका option है C के साथ में relate करेगा concentric construction सही answer होगा जो भी question आपके लिए sir के द्वारा collect किये गए हैं जो भी question type किये गए most important question है 75 बारम बारता पद्दत से निम्न को विक्सित किया जाता है speed ability को विक्सित किया जाता है अधिक्तम ताकत को विक्सित किया जाता है explosive सक्ति को विक्सित किया जाता है D option में लिखिएगा उपरोक्त सभी अब बताईएगा इसका जो answer relate करेगा आपका speed ability भी हो जाएगा अधिक्तम ताकत भी होगा explosive सक्ति भी होगा यानि D option उप्रोग तो सभी से relate करेगा D उत्तर सही हो जाएगा next question पर move करते हैं किस tournament में किस प्रकार के tournament के अंतरगत आता है जो king tournament है यह किस प्रकार के अंतरगत आता है challenge tournament के अंतरगत आएगा combination league tournament या फिर नाकउट tournament tournament से आपका question पूछा गया था इन में से कौन सा सही नहीं है से related इसलिए question ध्यान रखिएगा important है यह chapter भी यहाँ answer होगा challenge tournament से relate कर जाएगा next question फीफा बिस्व का प्रतियोगिता में किस tournament प्रकार को अपनाया जाता है league tournament को अपनाया जाता है challenge tournament होता है combination tournament होता है या फिर knockout tournament होता है 77 का answer आप लोग बताईएगा most important combination tournament होता है c option सही हो जाएगा next question पर move करते है 78 है knockout tournament के pre quarter में कितने match होंगे बताईएगा most most important यह भी प्रस्न है सारे questions आपके lt grade के paper के हिसाब से यहाँ पर दिये गया है PTI कभी exam आपका होने आला है क्योंकि इसकी भी vacancies राजस्थान में देखने के लिए मिलेंगी आपको question number 78 answer क्या हो सकता है right answer relate करेगा c option से 8 हो जाएगा next question 79 ladder प्रकार किस प्रकार के tournament के अंतरगत आता है अब बताईएगा league tournament के अंतरगत यह आता है challenge tournament के अंतरगत आता है knockout tournament या फिर combination tournament यह जो रिलेट करता है challenge tournament से relate करता है next question है वीडियो अगर फास्ट लगे कर तो आप लोग पॉस करिएगा वीडियो को उसके बाद question का answer attempt करिएगा consolation के कितने प्रकार होते हैं जो consolation इसके टाइप्स आपको बताने हैं एक प्रकार दो तीन या फिर चार प्रकार तो यह जो प्रकार होते हैं दो प्रकार होते हैं भी option सही होता है next question का पहला बिजेता देश कौन था यहां पर option लिखिएगा आस्ट्रेलिया से रिलेट कर जाएगा इस question का सही उत्तर next question इसका आप लोग सर्च कर लिजिएगा एक बार आस्ट्रेलिया होना चाहिए next question में move करते हैं बिज सुकप cricket 2011 का सुभंकर का नाम बताना है आपको सेरा स्टांपिक गीबा या फिस सभी question number है 82 answer हो जाएगा क्या बी option हो जाएगा इस question का सही उत्तर next question है cricket से संबंधित पुस्तक cricket my style के लेखक कौन है 83 का आपको बताना है एक पुस्तक अभी हाल ही में सुरेस रेना के द्वारा लिखित है वह कौन से पुस्तक यो सुरेस रेना की बायोग्राफी से से रेलेट करता है वह पुस्तक का आपको नाम कमेंट के माधियम से बताना है 83 का जो आंसर हो जाएगा सी आपसन से रेलेट करेगा सी उत्तर सही हो जाएगा करेंट अफेर्स के लिए कोईशन इंपोर्टेंट है सीमित ओवर की अंतर छेत्री प्रतियोगिता को किस नाम से जाना जाता है किस नाम से जाना जाता है डिलीप ट्राफी के नाम से जाना जाता है इरानी ट्राफी के नाम से जाना जाता है या फिर रडजी ट्राफी के ना उसका मैराथन क्लास आप लोग को प्रवाइड किया जाएगा जिससे आपका जो current affairs वो भी repeat होता है जिससे तीन question अगर math के आते तो तीन question मिनिमाम आपके current affairs से भी पूछे जाएगे हो सकता है तीन से दस भी question हो सकते हैं इसलिए current affairs का भी weight is important है जी एस में question number 84 answer क्या हो जाएगा यहां पर सीमित ओवर की अंतर छेत्रिय प्रतियोगिता को किस नाम से जाना जाता है बताईए पूछा गया है अंतर छेत्रिय प्रतियोगिता जो सीमित ओवर की होती है उसको किस नाम से जाना जाता है देवधर ट्रॉफी के नाम से जाना जाता है C option सही होता है Next question है 85 number है Cricket में प्रथम century किसने मारी अगर आप लोगों ने GS के लिए Lucent की बुक खरीदी हुई है तो उसमें आप लोग पढ़ चुके होंगे लाला अमनात हो जाएगा इस question का सही answer Next question पर move करते है Follow on सब्द किस खेल से संबंदित है Option यहाँ पर football होगा लेकिन यही question अगर आपका exam में आता है तो यह बिवादित question होगा योग कि cricket भी यहाँ पर option होना चाहिए और कहीं कहीं पर आप खोखो भी relate करते हैं देखते हैं कि answer दिया होता है इस question का answer विवादित हो सकता है इसलिए ध्यान रखिएगा B option इसका सही है कुछ books में खोखो भी मिलेगा और cricket तो होता ही आप सभी लोग test match में देखेंगे तो यहाँ पर जो answer relate करेगा B के साथ में relate करेगा इस बार भी इस तरीके के question आये हुए थे next question पर move करते है goal post की चोड़ाई water polo में कितनी होती है question number है 87 बताइए 2 meter 6 meter 3 meter या फिर 5 meter what is the right answer for this question number 87 सही उतर जो हो जाता है 3 meter से relate करता है C option सही होगा next question पर move करते है water polo के खेल में कितने referee अधिक्तम हो सकते है तो कितने referee हो सकते है इसमें अधिक्तम तो इसमें जो refereeों की संख्या हो सकती 3, 2, 4 या फिर 5 हो सकती है उत्तर हो जाएगा 2 से relate करेगा B option सही हो जाएगा next question 89 number है goal के बार यानि खंबे के सामने की चोड़ाई कितनी होती है 7.5 cm होती है 6.5 cm होती है 8.5 cm या फिर एक D option है 9.5 cm होती है बताईएगा goal के बार यानि खंबे के सामने की चोड़ाई कितनी होगी ये जो होगी आपका answer relate करेगा 7.5 cm इस question का उत्तर हो जाएगा next question पर move करते है goal line से आगे 5 मीटर की दूरी परिस्थित line का रंग कैसा होता है question number 90 answer आपका क्या होगा नीला होता है हरा होता है पीला होता है या फिर D option है red color का होता है यानि लाल होता है उत्तर जो होगा 90 number का होगा important question है B option होगा C नहीं होगा हरा हो जाएगा इस question का सही उत्तर next question 91 goal line से आगे 2 मीटर की दूरी परिस्थित line का रंग कौन सा कैसा होता है ये आपको बताने कौन सा होता है हरा होगा नीला होगा लाल होगा या फिर पीला होगा बताईएगा 91 C option यहाँ पर सही हो जाएगा red के साथ में relate करेगा next question पर move करते है 92 number है water polo की gain का भार कितना होता है तो ये question option के according आपको attempt करना है कि क्या answer हो सकता है जैसे अभी आप एक question पढ़े तो follow one से related वहाँ पर अगर वो question आता है तो football के साथ में relate करेगा तो इस question का जो answer हो जाएगा A option सही answer होगा 400 से 450 gram next question पर move करते है goal keeper किस रंग की टोपी पहनता है option देखिएगा इसके 4 option पढ़िएगा अच्छे से तो ये अहाँ पर relate कर जाएगा D option next question कितने time out ले सकती है कितने time out ले सकती है option देखिएगा A, B, C या फिर D option तो दो हो जाएगा इस question का सही उत्तर next question पर move करते है 95 number है water polo में मध रेखा किस रंग की होती है बताइएगा 95 number का answer क्या हो सकता है जल्दी से आप लोग अपनी rough copy में लिख दीजिएगा option कौन सा सही होगा और इसके पहले के वीडियोज अगर आपने नहीं देखे हैं तो यूटूब पर सर्च करिएगा physical education by पंकसर जो भी part आप देखना चाहते हैं वो part आप वहाँ से देख सकते हो साथ में LTE grade के लिए जो भी group पर पेटियम एकाउंट पर या फिर किसी दूसरे के द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीन सॉट सेंड कर सकते हैं जिसमें आपको फिजकलाइज क्वेशन और जी एस से रिलेटेग क्वेश्चन डेली प्रोवाइट के जाते हैं साथ में जो भी new students होंगे उनको जो 10,000 questions की PDF है वह भी वहाँ पर प्रोवाइड की जाएगी इस question का जो answer हो जाएगा क्या होगा आपने answer relate किया है D अगर तो सही हो जाएगा D उत्तर right होता है next question है एक मानक swimming pool की लंबाई और चौड़ाई कितनी होती है 50 meter गुड़े 20 meter होती है 50 meter 25 meter होती है C दिया हुआ है 100 meter गुड़े 50 meter या फिर D option यहां पर होगा 25 meter गुड़े 20 meter most important answer होगा 50 गुड़े 25 meter B उत्तर सही होगा next question पर move करता है next question है आपकी screen पर 97 सारे questions important है और question का level भी थोड़ा सा up है standard pool 8 lane का होता है मगर अत्रिक्त कितनी lane डाली जा सकती है 4, 0, 3 या फिर 5 पताईएगा answer क्या होना चाहिए तो यहां पर जो उत्तर हो जाएगा आपका 20 से relate करेगा जीरो हो जाएगा यानि कोई भी नहीं next question है swimming में automatic time machine ना होने पर प्रतेक lane में जजो की संख्या कितनी होगी बताईए इन questions मैं अगर थोड़ा सा changes हुआ होगा तो वह आपको बाद में update भी कर दिया जाएगा अ कि D option से relate कर दिया जाएगा इस question का answer D उत्तर सही होगा next question inspectors of tons किस खेल से संबंदिते कबड़ी से relate करता है football से relate करता है swimming pool या फिर cricket से संबंदिते बताईएगा बताईएगा 99 यहां से question इस बार दो तीन पूंच लिए गए थे बहुत आसान अंसर क्या होगा swimming pool हो जाएगा इस question का answer 100 number का question है आपकी screen पर इसके बाद बचेंगे आपके 50 question बताईएगा 100 number baseball जो match होता है कि कितनी innings का होता है जो match होता है कितनी innings का होता है 9, 12, 5 या फिर 10 innings का होता है answer इसमें हो जाएगा आपका A के साथ में संबंदित है next question पर move करते है baseball का खेल कितने score का अंतर होने पर समाप्त हो जाता है यह आपको बताना है 15, 26 या फिर 10 practice set है LTE grade के label का आप लोग अपनी scoring भी करिएगा कि total डेर सो यानी 150 questions में से आपने कितने questions सही किये है minus marking करने के बाद आपके actual में कितने marks बन रहे हैं next question पर move करते है baseball किस देश का राश्टरी खेले बहुत आसान सा question है D option से relate करें क्योंकि आप सभी लोगों ने तयारी की हुई है इसलिए अभी से अगर आप तयारी सुरू कर देते हैं तो आने वाले समय में जो भी 103 नंबर जो है यह जो है जर सब्द है किस खेल से रिलेट करेंगा यह बिलियर से संबंदित है भी आप्सन सही हो जाएगा नेक्स्ट कोईशन है पार्ट सब्द जो है किस खेल से संबंदित है अब बताईएगा यह जो किस खेल से रिलेट करता है थोड़ा सा नया सब्द है स्नूकर, बॉक्सिंग, बिलियर्स या फिर जूडो और जो लोग पढ़ रखें तुरंत आप्सन लगाएंगे बिलियर्स सी आप्सन सही होगा नेक्स्ट कोईशन पर मूव करते हैं 105 बिलियर्स खेल का जन्म किस देश में हुआ इस खेल का जन्म आपको बताना है इंगलाइन्ड गलत हो जाएगा यहाँ पर आंसर होगा फ्रांस भी उत्तर सही होगा नेक्स्ट कोईशन है 106 भारत में सरव पर्थम बिलियर्स को किनके द्वारा लाया गया किनके द्वारा लाया गया फ्रांस के द्वारा युनानी अंग्रेजो या फिर पुर्तगालियों के द्वारा 106 का आंसर यहाँ पर देखिएगा यह रिलेट कर जाएंगे अंग्रेज यानि C आप्सन सही हो जाएगा नेक्स्ट कोईशन पर मूव करते हैं 107 नंबर है बिलियर्स में प्रयोग होने वाली मेज पर कितनी पाकेट होते हैं इसमें बताईएगा 5, 8, 6 या फिर इन में से कोई नहीं 107 का आंसर यहाँ पर आपका आना चाहिए D आप्सन गलत होगा उत्तर हो जाएगा C यहाँ पर सही होता है नेक्ट क्वेशन है बाली बाल को राष्ट्री महिला प्रतियोगिता का नाम बताएं मोश्ट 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 इंपोर्टेंट 108 नंबर का क्वेश्चन यह आपका कौन सा उत्तर यहाँ पर होगा फ्रेंच ओपन यूएस ओपन कनाड़ा ओपन या फिर पूनिमा ट्राफी बाली बाल की बात की जारी पूनिमा ट्राफी से रिलेट करेगा ए उत्तर सही हो जाएगा नेक्स्ट क्वेशन पर मूव परते हैं 109 नंबर है बिलियर्स में कितने रंगों की गेंद का प्रयोग किया जाता है पांच दो तीन या फिर चार बताईएगा सही उत्तर यहाँ पर कौन सा आप्सन हो जाएगा क्वेशन नंबर 109 में 109 का जो आंसर होगा यहाँ पर C option जितने भी लोग attempt किये उसका right answer हो जाए जितने भी लोगों ने C उत्तर attempt कर लिया next question है billiards की gaind का ब्यास कितना होता है जो billiards की gaind है इसका ब्यास कितना होता है 52.5 यहाँ पर होना चाहिए एक मिनट यहाँ पर 521 है इसको cut कर दीजिएगा 52.5 mm से relate करेगा यह option इसमें सही हो जाएगा यहाँ पर इसको सुधार कर लिजिएगा 52.5 mm होगा next question पर move करते हैं volleyball खेल में post की उचाई कितनी होती है 2.55 meter 2.51 meter 2.50 meter या फिर D option है 2.65 meter question number 111 answer आपका हो जाएगा क्या A option यहाँ पर सही होगा A उत्तर right answer होगा next question पर move करते हैं 112 most important 1918 में volleyball खेल में point की संख्या कितनी होती थी यह आपको बताना है 10,15,20 या फिर 25 होती थी answer जो भी attempt कर दिये B उत्तर right answer होगा next question है 113 नंबर volleyball खेल में कितने card प्रयोग होते हैं तो इसमें जो cardों की संख्या होगी वह कितनी हो जाएगी C option से relate करेगा 3 card प्रयोग होते हैं next question है volleyball खेल में ball pickers कितने होते हैं 114 तो इसमें जो ball pickers हो जाएँगे 6 के साथ में relate करेगा option के according next question पर move करते हैं 115 volleyball खेल में एंटेना net से कितने उपर निकला हुआ होता है 80 cm 60 cm 50 cm या फिर एक D option है 100 cm तो यह उत्तर होता है यहां पर कौन सा हो जाएगा option जितने लोग attempt किये हैं उत्तर नंबर ए सभी का उत्तर सही होगा next question पर move करते हैं 116 नंबर 200 championship में पदक जीतने वाला पदक प्रथम भारतिय कौन था प्रथम भारतिय का नाम बताना है योगे स्वर्दत हवलदार उदयचंद सुसील कुमार या फिर एक D option सभी क्या आंसर होगा हवलदार उदयचंद से रिलेट करता है B उत्तर सही होगा next question है 200 championship में स्वर्ण पदक जीतने वाला प्रथम भारतिय खिलारी कौन है तो प्रथम भारतिय खिलारी आपको बताना है ये रिलेट करेगा option number A सुसील कुमार next question है टाटा मिस नामक सब्द किस खेल में परित्थ होता ये important है ये थोड़ा सा नया सब्द है देखिएगा सुटिंग से रिलेट करेगा बॉक्सिंग से रिलेट करेगा तीरंदाजी से रिलेट करेगा या फिर जूड़ो से रिलेट करेगा important question right answer जूड़ो हो जाएगा डी उत्तर सही हो जाएगा और राष्ट्री खेल आपको बताना है next question है कुस्ती में ओलंपिक हेथ क्वालिफाई करने वाली प्रथम महिला फ्री स्टाइल खिलाडी कौन है option देखिएगा जो चार दिये हुए इसमें से बताईएगा 120 रीता रानी गीता फोगाट सुनीता दिव्या तो आंसर होगा यहाँ पर गीता फोगाट भी उत्तर सही होगा next question है 121 30 question आपके बच्चे हुए आप लोग के 120 question जो आएंगे physical से related होंगे और 30 question GS से related पूछने साथ GS में पास आउट होना अलग से अनिमार है तो GS और physical दोनों में मिला के आपके marks जितने ज्यादा होंगे उतना ही ज्यादा आपके लिए beneficial रहेगा merit list के लिए 120 जो physical के होंगे वो तो आपका subject है 110, 105 तक आप gain कर सकते हैं लेकिन जो दूसरा 30 number का GS आता है यह आपकी merit को बढ़ाने का काम करेगा जितने marks इधर से आप लाएंगे मान लेते हैं प्लस में आपने यहाँ से gain किये 105 marks और इधर प्लस में आपने gain करनी है 15 marks अगर 105 और 15 को मिला देते हैं तो 120 question हो जाते हैं आप selection की fight में 90% हो जाएंगे इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा कोसिस करिएगा फिजिकल के साथ साथ में आपके GSB के भी questions सही हो question number है 121 खिलाडी के गंभीर चोट लगने की इस्थित में पुनरवास है तो आवस्यक है काईक चिकित्सा आवस्यक है speech therapy आवस्यक है यांत्रिक उपकरन या फिर उपरोक्त सभी answer लग गया D गलत हो गया इसका क्या होना चाहिए A option सही हो जाएगा जितने भी लोगों ने A option attempt किया उनका सही होगा बहुत से लोगों ने तुरंट D option देखा होगा D option टिक कर दिया होगा next question पर move करते है 122 निम्ड में कौन सी चोट ligament की चोट है मोच रगड गुम चोट या फिर उपरोक्त सभी तो ये होता है आपका मोच रिलेट करेगा next question है खिलाडी का कंदे का dislocation होना सबसे अधिक किस खेल से संबंदित है या किस खेल से रिलेट करता है नौका चालन से रिलेट करेगा basketball, volleyball या फिर judo से रिलेट करता है D option यहाँ पर सही हो जाएगा next question पर move करते है 124 खिलाडी को खेलते समय अस्ति तूटने को कहा जाता है क्या कहा जाता है अस्ति भंग कहा जाता है इस्थान भंग कहा जाता है अंग भंग कहा जाता है या फिर D option उपरोग तो सभी यहाँ भी D option ना लगाईएगा अस्ति भंग से रिलेट करेगा ए उत्तर right answer होगा next question है 125 जो प्रतेच रूप से फाइलता है उन्हें कहा जाता है संक्रामक रोग कहा जाता है असंक्रामक रोग कहा जाता है दोनों कहा जाता है या फिर D option है इन में से कोई नहीं तो यह जो हो जाएगा आपका A option रिलेट करेगा next question है खेलों में लगने वाली चोटें उनका उपचार एवं संस्थापन का अध्यन किसके अंतरगत किया जाता है इसके आंसर भिन भिन हो सकते हैं बुक्स में पताईएगा 126 उत्तर हो जायागा यहाँ पर खेल चिकिस्था से रिलेट करेगा next question पर move करते हैं 127 जल के माध्यम से किया गया उपचार जाना जाता इलेक्ट्रो थेरेपी के नाम से जाना जाता है हाइड्रो थेरेपी दोनों या फिर वैक्स थेरेपी जल की बात की जारी तुरंत लगाईएगा हाइड्रो थेरेपी रिलेट करेगा next question है खेल संबंदी चोटो को किसके द्वारा दर्द को कम किया जा सकता है बताईए मसाज के द्वारा सोना बात के द्वारा स्टीम बात के द्वारा या फिर इन में से कोई नहीं 128 आंसर होता है आपका मसाज के द्वारा ए आप्सन राइट आंसर होगा next question पर move करते हैं 129 है ब्यत्तिक के सरीर में प्राकरतिक सुरच्छा का कारी करता है important question है एन्वियस में पूछा हुआ question है पताईएगा vitamin K, vitamin B, vitamin C, vitamin D vitamin से related हर exam में question आता ही आता है आप physical education के कोई भी paper उठाएं एक दो exam को छोड़ दिया बाकि आपको maximum exam जितने भी अभी तक हुए है सभी में vitamin से related एक से दो question maximum तीन question पूछे जाते हैं C उत्तर इसमें सही हो जाएगा next question पर move करते है 130 खिलाडी के गंभीर चोट लगने के उपरांत खेल मैदान पर पुना छमताओं के साथ वापसी को कहा जाता है क्या कहा जाता है पुनरवास कहा जाता है पुनर सभाजी करन कहा जाता है साथ मी करन कहते है या फिर इन में से कोई नहीं कहते है तो इसको क्या बोलेंगे पुनरवास बोलेंगे ए आपसन सही होगा next question है 131 पुरुस की अपेक्छा इस्तरी के आहार में कैलोरी की मात्रा कम होनी चाहिए बराबर होनी चाहिए या फिर बहुत अधिक या फिर अधिक होनी चाहिए बताईएगा आंसर होगा यहां पर कम होनी चाहिए ए उत्तर सही होता है next question है 132 कुपोसर के कारण होने वाला रोग होता है या कौन सा रोग होता है malaria वा मियादी बुखार hazard वा टाइफाइट क्वासी और कौर वा मैरसमस या फिर चेचकवा diabetes तो पोसर से रिलेट कर जाएगा आपका क्वासी और मैरसमस C option सही होगा next question है किस आहार को संपूर्ण कह सकते हैं most important और सभी का सही भी होगा next question पर move करते हैं 134 सरीर को स्वस्थ रखने के लिए आवस्यक होता है यहाँ पर ध्यान रखेगा आज के practice set में कथन से related questions नहीं है next practice set आपको जब भी provide किया जाएगा उसमें 2-3 question कथन से संबंदित भी मिलेंगे यहाँ पर answer क्या होगा संतुरित आहार होगा सरीर को स्वस्थ रखने के लिए आवस्यक होता है B option सही होता है next question है कौन सा रोग वाइरस द्वारा उत्पन होता है 135 number इसकी shortcut trick भी आप लोग को provide की गई है ध्यान दखिएगा यहाँ पर answer हो जाएगा D next question है कौन सा जोड़ा गलत है इसमें से कौन सा जोड़ा गलत है C option होता है next question सारेलिक स्रम करने वाले एक ब्यक्त को लगभग कितनी कैलोरी के आवस्यक्ता होती है कितनी कैलोरी के आवस्यक्ता होती है 137 में बताइए 2000 कलो कैलोरी की 4000 कैलोरी 1000 या फिर 3600 कैलोरी D option जितने भी स्टुडेंट्स ने attempt किया सभी का right answer होगा next question 138 बिद्याले स्वास्थ कारिक्रम का अंग है स्वस्थ वातावरन बिद्याले स्वास्थ सेवाए स्वास्थ सिक्षा यहाँ पर उपरोक्त सभी से रिलेट करेगा D उत्तर सही होगा next question मलेरियत था डेंगू में निम्ण में से क्या उभायनिष्ट नहीं है बताईए तो इसमें जो उभायनिष्ट नहीं की बात की गई है B उत्तर से संबंधित है next question पर move करते है question number है 140 HIV द्वारा होने वाला रोग कौन सा होगा यह D option से रिलेट करेगा 800 हो जागा next question पर move करते है 141 किस काल में सुकरात प्लेटो अरस्तु आदि दार्षनिकों ने अपना महत्वण योगदान दिया option देखिएगा कौन सा सही होगा बताईएगा राइट आंसर क्या हो सकता है जो भी ग्रुप जोइन करना चाहते हैं इसी नमबर पर ग्रुप जोइन कर सकते हैं कॉंटेक्ट करके इसी नमबर पर आप लोग पेमेंट फोन पे गूगल पर अमेजन पर पे टीम अकाउंट पर या फर किसी दूसरे का द्वारा भी आप पेमेंट करके स्क्रीन सॉट सेंड कर सकते हैं से आप स्क्रीन साइब करेंगे तुरंत आपको ग्रूप से भी एड़ कर दिया जाएगा जो भी न्यू इस्टुडेंट्स होंगे उनको जो पीडिया से 10,000 कोईशन की वो भी प्रोवाइड की जाएंगी Q141 का आंसर आप लोग देखिएगा क्या आंसर यहां पर सही होता है उत्तर रिलेट करता है आपका बिल्कुल सही आंसर है जितने भी लोग अटेम्ट की हैं उत्तर एथेंस काल सही हो जाएगा नेक्स्ट कोईशन है 142 अलेक्जेंडर किसके सिसित है ये अरस्तु के सिस्थ है नेक्स्ट है किसने कहा की सिच्छा का मुख उद्दे से परंपरागत ग्यान को न देखते हुए सही ग्यान को देखा जाए 143 एक कथन से related आपको question मिल गया है तीन option में से answer आप लोग attempt करिएगा अरस्तू, प्लेटू, सुकरात answer होगा यहाँ पे सुकरात महोदे से relate करेगा C option right answer होगा next question 144 वह कौन सा देश है जिसने सारेरिक सिक्षा तथा सिक्षा पर सरुफ पर्थम निर्देशन किया France ने किया, Japan ने किया, Greece ने किया या फिर चीन ने किया तो यह किस ने किया, Greece ने किया, C option सही हो जाएगा next question अरस्तू तथा प्लेटू किस देश से समबंदित है या किस country से relate करते हैं यह आपका Greece से relate करते हैं next है 146, ब्यक्तित के विसलेश रात्मक सिद्धांत को प्रतिपादित किया या किस ने प्रतिपादित किया, तो यह सिद्धांत जो प्रतिपादित किया युंग महोदय ने प्रतिपादित किया है next question है 147, मनुर रचनाय कार्य करती है चेतन इस्तर प्रकार करती है, अचेतन इस्तर प्रकार करती है, C आपसने अवचेतन इस्तर प्रकार करती है और एक D आपसने उप्रोक्त सभी, तो यहाँ पर उप्रोक्त सभी नहीं होगा, अचेतन इस्तर से रिलेट करेगा, B आपसन सही होगा, next question स्नायू मंदल का बिकास किस प्रकार के कारक से प्रभावित होता या किस की प्रकार के कारक से अधिक प्रवाईत होता है बुद्धी अधिक होती है से संबंदित है बी आप्शन सही हो जाए ये कथन कारक से रिलेटेड़ कोईशन है अच्छा कोईशन है इंपोर्टेंट भी कोईशन है पूछा जा सकता है नेक्स्ट कोईशन है 149 आज की इस वीडियो का सेकेंड एंड लास्ट कोईशन है ओलंपिक 2020 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक प्राप्त किया इन्होंने प्राप्त किया सुन पदक ये तो हो गया आपका आंसर आपको बताना नीरज चोपड़ा जैबलिन थो से रिलेट करते हैं लेकिन जैबलिन थो जो इन्होंने फेका था भाला फेका यह कितनी डिस्टेंस तक इन्होंने फेका था वह आपको बताना है क्योंकि वहां से question आपका GS में भी पूछा जा सकता है और physical education में तो पूछाई जा सकता है इस question का A option सही होगा next question है टोक्यो पैरा ओलंपिक का theme सांग था यह क्या होगा A, B, C या फिर D option उत्तर यहां पे जितने भी लोगों ने attempt कर दिया है A उत्तर उन सभी का सही हो जाए क्योंकि mind में होगा सबके B option ध्यान रखिये पैरा ओलंपिक की बात की जारी जबकि टोक्यो ओलंपिक की अगर बात की जाती तब आपका B उत्तर सही होता तो यह थे आज के कुछ most important GS और physical education से related 150 प्रसनों का practice set आप लोग अपने scoring करके बताईएगा कि 150 में से आपकी कितने question सही हुए और जितने भी question आपके गलत हुए इमांदारी के साथ में उनको तीन से भाग करके सही question से minus कर दीजिएगा उसके बाद जो actual marks आए वो अपने आप लोग बताईएगा इससे आपकी जो ranking होगी उसका निर्धारण होगा कि किस तरीके से आपकी तयारी चल लही है और कितनी अभी आपको तयारी करनी हो किस label से त सकते हैं जो भी group join करना चाहते है pay group से जुड़ना चाहते है 9621819209 पर contact करके group से भी जुड़ सकते हैं जिसके लिए payment आपको इसी नंबर पर करना होगा phone पे Google पर Amazon पर Paytm account पर या फिर WhatsApp payment भी आप लोग कर सकते हैं जो भी join करना चाहते contact करके join हो सकते हैं तो नए वीडियो म पढ़ते रही है कि मेनत करते रही है जिससे आने वाले एक्जाम्त में आप लोग भी एक सीट government schools में ताप्त कर सकें और ज्यादा से ज्यादा माक्स गेन करके marriage list में अपना नाम सुनीचित कर सकें कर दो